जय श्री कृष्णा, वंदे मातरम। जीके मास्टर क्लास में सबका स्वागत है। हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो राजस्थान का इतिहास चल रहा है और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जितने लोग मेरी क्लासें देख रहे हैं वो शुरू से लेकर, जैसे इतिहास की क्लास चल रही है तो वो सारी क्लासें पढ़ें, आपको पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा और आप अच्छे से नोट्स भी बना सकते हैं, ताकि आपको कभी भी कोई चीज समझने में दिक्कत नहीं आएगी। बीच बीच में से पढ़ोगे तो दिक्कत हो जाएगी। ओके, आज की जो क्लास है, हमने जो इसके जस्ट पीछे वाली जो मेवाड़ के इतिहास की क्लास पढ़ी उसमें हमने पढ़ा था महाराणा अमर सिंह पढ़ा था। हमने किनको पढ़ा था? हमने पढ़ा था महाराणा अमर सिंह को पढ़ा था। और ये अमर सिंह जो थे महाराणा अमर सिंह प्रथम थे, मेवाड़ महाराणा अमर सिंह प्रथम थे जो Maharana Pratap के पुत्र थे। ओके, यहां तक हमारा इतिहास हो चुका था। अब हम पढ़ने जा रहे हैं अमर सिंह के जो पुत्र हैं उनकी हम चर्चा करेंगे और उनका नाम है महाराणा कर्ण सिंह। क्या नाम है? महाराणा कर्ण सिंह जो है इनको हम पढ़ेंगे पहली चीज। फिर महाराणा कर्ण सिंह में ज्यादा इतिहास नहीं है, हम कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, हमें पूरा इतिहास नहीं पढ़ना है, जो एग्जाम में प्रश्न बनते हैं उसी की बात करेंगे। उनके बाद हम इनके पुत्र की चर्चा करेंगे। कर्ण सिंह के बाद इनके जो पुत्र हुए उनका नाम था महाराणा जगत सिंह प्रथम। महाराणा जगत सिंह प्रथम, ये आपके एक क्वेश्चन यहां से बनता है। यहां से ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं, कर्ण सिंह के कम क्वेश्चन बनते हैं, मैं सारी चीज क्लियर करूंगा। फिर कर्ण सिंह के बाद हम इनके जगत सिंह प्रथम के पुत्र पढ़ेंगे, वो पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे महाराणा राज सिंह प्रथम। और महाराणा राज सिंह प्रथम को हमें सबसे ज्यादा पढ़ना है, सबसे ज्यादा पढ़ना है। अमर सिंह का हमने समय पढ़ा था पंद्रह सौ सत्तानवे से सोलह सौ बीस तक का इनका टाइम था अमर सिंह जी का। महाराणा कर्ण सिंह का समय चलता है सोलह सौ बीस से सोलह सौ अट्ठाईस तक का समय चलता है। ओके, फिर हम बात करते हैं सोलह सौ अट्ठाईस से सोलह सौ बावन तक का इनका समय चलता है जगत सिंह जी का प्रथम का। और फिर हम महाराणा राज सिंह प्रथम की बात करेंगे, वो सोलह सौ बावन में शासक बनते हैं और सोलह सौ अस्सी तक ये राजा रहते हैं। तो आपको चारों के सन भी थोड़े से देख लेने, इनका भी अच्छा प्रश्न बनता है, क्योंकि एक क्वेश्चन आपके वर्तमान में ऐसा आ रहा है, वो इतिहास में शासकों को जमाने वाला क्वेश्चन।
खास करके तीन पेपर 2022 के और एक 2020 का पेपर था, उसमें तीन पेपरों में सिर्फ मेवाड़ के शासकों को जमाने वाला प्रश्न दिया, मतलब इनका क्रम जमाना था। चार शासक एक ही ऑप्शन में दिए, उनको आगे पीछे आगे पीछे करके दे दिए, तो आपको क्रम पता होना चाहिए। तो अमर सिंह के बाद इनका बेटा कर्ण सिंह राजा बनता है, कर्ण सिंह के बाद जगत सिंह प्रथम बनता है, जगत सिंह प्रथम के बाद महाराणा राज सिंह राजा बनते हैं। तो हमें ये तीन चार राजाओं को थोड़ा सा देखना, और सबसे ज्यादा हमने जो अभी बोर्ड पे चार शासकों के नाम लिखे उनमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन राज सिंह का बनता है, ठीक है, फिर जगत सिंह का बनता है, ठीक है, कर्ण सिंह का बहुत कम क्वेश्चन बनता है, लेकिन हम इनको क्लियर करेंगे। अमर सिंह हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अमर सिंह का इतिहास अभी पिछली क्लास में मैंने आपको क्लियर पढ़ाया था और अच्छे से पढ़ाया था। देखो महाराणा कर्ण सिंह से रिलेटेड दो तीन प्रश्न बनते हैं। पहले प्रश्न जो है, पहले हम कर्ण सिंह के बारे में बात कर रहे हैं, अमर सिंह जी पढ़ लिए। पहला क्वेश्चन है कि मेवाड़ मुगल संधि के तहत, मेवाड़ मुगल संधि के तहत मुगल दरबार में, मुगल दरबार में, मुगल, ध्यान से समझना, मुगल दरबार में उपस्थित होने वाले, उपस्थित होने वाले, ठीक है, मेवाड़ के प्रथम राजकुमार थे। क्या मेरी बात समझ में आ गई क्या? मेवाड़ के ये प्रथम राजकुमार थे। ओके, तो मेवाड़ मुगल संधि हुई है और मेवाड़ मुगल संधि अमर सिंह के समय, अमर सिंह प्रथम के समय हुई थी। तो मेवाड़ मुगल संधि के तहत मुगल दरबार में संधि के तहत यह कहा गया था कि मेवाड़ का शासक मुगल दरबार में उपस्थित नहीं होगा। ओके, तो ऐसी सिचुएशन में फिर मेवाड़ महाराणा अमर सिंह वहां पर उपस्थित नहीं हुए थे, उन्होंने अपने पुत्र कर्ण सिंह को भेजा था और कर्ण सिंह मुगल दरबार में उपस्थित होने वाले पहले व्यक्ति थे मेवाड़ के। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन अच्छा बनता है, इन्होंने कर्ण सिंह जी ने, आपने नाम सुना होगा पिछोला झील। कौन सी झील है? पिछोला झील। ओके, पिछोला झील कहां पर आती है? उदयपुर में। तो इस जो झील है, इस झील के महलों का निर्माण करवाया। क्या मेरी बात समझ में आ गई क्या? पिछोला झील के महलों का निर्माण करवाया, किसने करवाया? कर्ण सिंह जी ने। अब थोड़ा सा ध्यान से समझना, पिछोला झील के अंदर जो पानी के बीच में जो महल बने हुए हैं उन महलों का निर्माण करवाया। आगे समझाने वाला हूं। सबसे पहले तो एक चीज क्लियर करो कि इस झील का अगर आपसे पूछे कि निर्माण किसने करवाया तो फिर आपका उत्तर चला जाएगा, ठीक है, इसका निर्माण राणा लाखा के समय, किसके समय? राणा लाखा के समय एक बंजारे ने करवाया था। किसने करवाया था? बंजारे द्वारा पिछोला झील का निर्माण करवाया। लेकिन पिछोला झील के जो महल हैं, कौन से महल है? पिछोला झील के महल। इन पिछोला झील के महलों का निर्माण अगर आपसे पूछे तो आपका उत्तर जाएगा महाराणा कर्ण सिंह उत्तर जाएगा। क्या चीज क्लियर हो गई? अच्छे से समझना, आगे सबके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा, फिर जगत सिंह प्रथम का क्या मैटर है, तो मैं आगे आने वाला हूं। ओके, अब बात करते हैं तीसरे बिंदु की, और फिर आपके कर्ण सिंह जी का इतिहास कंप्लीट है। कर्ण सिंह जी का तीसरा बिंदु क्या कहता है कि कर्ण सिंह जी जब मुगल दरबार में उपस्थित हुए उस समय मुगल शासक जो था, मुगल शासक, ओके, और मुगल शासक था उसका नाम था जहांगीर। कौन था? जहांगीर, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जहांगीर जब था मुगल शासक, तो जहांगीर जब महाराणा कर्ण सिंह शासक बनते हैं तो कर्ण सिंह को, ठीक है, कहा जाता है कि पांच हजार मुगल दरबार में उपस्थित हुए उसी समय दे दिया था, पांच हजार का मनसब दिया था। क्या दिया था? मनसब दिया था, पहली। और दूसरा क्वेश्चन, जब कर्ण सिंह शासक बने तब कर्ण सिंह जी के लिए मुगल दरबार से जो है फरमान जारी हुआ था और उस समय इनको खिलअत दी थी, खिलअत प्रदान की थी। कहीं कहीं खिलवत लिखा हुआ तो टेंशन नहीं लेना है, एक्सप्लेन करूंगा आगे। तो इनको खिलवत दिया था, ठीक है, किसको दिया था? महाराणा कर्ण सिंह को। एक तीसरा एंड चौथा बिंदु और आप कर्ण सिंह जी के बारे में समझ सकते हो, लास्ट बिंदु। देखो जहांगीर का पुत्र, ध्यान से समझना, जहांगीर का पुत्र था शाहजहां। कौन था? जहांगीर का पुत्र शाहजहां था। और शाहजहां को इतिहास में बोला जाता है खुर्रम। क्या बोला जाता है? खुर्रम बोला जाता है, ठीक है। तो शाहजहां जो था, शाहजहां, इस शाहजहां ने अपने पिता जहांगीर के खिलाफ, शाहजहां ने, ध्यान से समझना, जहांगीर के खिलाफ क्या कर दिया? विद्रोह कर दिया था। क्या कर दिया था? विद्रोह कर दिया था। लेकिन पापा थोड़े डेंजर थे, शाहजहां को भागना पड़ा। जब शाहजहां भाग करके आया, किसके पास आया? कर्ण सिंह के पास आया, जिनको हम महाराणा कर्ण सिंह बोल रहे हैं। कर्ण सिंह के पास आया और कर्ण सिंह ने शाहजहां को, मेरी बात सबके समझ में आ रही क्या? कर्ण सिंह ने, ध्यान से समझना, मैं लाइन घुमा के ले जा रहा हूं। कर्ण सिंह ने शाहजहां को, खुर्रम को इन्हीं महलों में ठहराया। क्या सबके समझ में आ गया? ये लाइन समझ में आ गई होगी। अगर आपसे पूछे कि शाहजहां को कर्ण सिंह ने कहां शरण दी थी, तो आपका उत्तर जाएगा ये पिछोला के महलों में।
क्या मेरी बात समझ में आ गई? क्या किसी को कोई डाउट तो नहीं है? अब डाउट नहीं है तो मैं आगे एक बिंदु और समझा देता हूं, अगर आपकी इच्छा हो और आपको अच्छे से समझ में आ रहा हो तो एक बिंदु और बात करते हैं, ठीक है। इन्हीं महलों में, कौन से महलों की बात कर रहे हैं? इन्हीं महलों में मैं आगे एक टॉपिक और लेके जा रहा हूं। इन्हीं महलों में आप जब आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, आपको ध्यान होगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय नीमच छावनी के, कौन से छावनी के? नीमच छावनी के, नीमच छावनी के चालीस अंग्रेज भाग करके आए। चालीस अंग्रेजों को डुंगला गांव चित्तौड़ से मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट कैप्टन सावर्स जब बचा के निकालता है तो इन चालीस अंग्रेजों को उस समय मेवाड़ महाराणा स्वरूप सिंह थे। कौन थे? स्वरूप सिंह थे, ध्यान रखना। और मेवाड़ महाराणा स्वरूप सिंह ने इन्हीं चालीस अंग्रेजों को, ठीक है, पिछोला झील के बीच में जो महल बने हुए हैं, इन्हीं महलों में शरण दी थी। क्या सबके समझ में आ गया? दो सेकंड में रिपीट कर रहा हूं, फिर आपको स्क्रीन से शॉट लेने का टाइम देंगे, फिर मैं आपको महाराणा जगत सिंह पढ़ाने वाला हूं। जगत सिंह के बहुत अच्छे प्रश्न बनते हैं, एक एक चीज क्लियर करूंगा, आपसे मिस्टेक नहीं होनी चाहिए पेपर में। सुनना, महाराणा अमर सिंह पंद्रह सौ सत्तानवे से सोलह सौ बीस हमने पढ़ा था। महाराणा कर्ण सिंह सोलह सौ बीस से सोलह सौ अट्ठाईस हम पढ़ रहे हैं। मुगल दरबार में उपस्थित होने वाले प्रथम राजकुमार थे मेवाड़ में। क्यों उपस्थित हुए? सोलह सौ पंद्रह की फरवरी सोलह सौ पंद्रह की मेवाड़ मुगल संधि के तहत, ठीक है। उसके बाद पिछोला झील जो उदयपुर में है, उसके महलों का निर्माण किसने करवाया? कर्ण सिंह ने करवाया। और पिछोला झील है, उस झील का अगर आपसे निर्माण पूछे तो राणा लाखा के समय एक बंजारे ने करवाया था। ओके, ठीक है। अब बात करते हैं तीसरे बिंदु की। कर्ण सिंह पढ़ रहे हैं हम लोग, किसको पढ़ रहे हैं? कर्ण सिंह को। तो कर्ण सिंह जी का तीसरा बिंदु, जब कर्ण सिंह मेवाड़ के राजा बने तो उस समय मुगल शासक कौन था? जहांगीर था। और जहांगीर जो था, तो जहांगीर ने कर्ण सिंह को पांच हजार का मनसब दिया और शासक बने थे तब उसको खिलवत प्रदान किया था, उनका सम्मान किया था। उसके बाद जहांगीर का बेटा शाहजहां होता है, जिसको खुर्रम बोलते हैं, वो अपने पिता के खिलाफ विद्रोह कर देता है। जब पिताजी डेंजर जोन में आ गए तो शाहजहां को भागना पड़ा, और जब भागना पड़ा तो शाहजहां किसके पास आया? कर्ण सिंह। तो कर्ण सिंह जी ने शाहजहां की सहायता की और शाहजहां को इन्हीं पिछोला के महलों में ठहराया। कौन से महलों में ठहराया? ये देखो, पिछोला झील के महल मैंने बना रखे। क्या मेरी बात समझ में आ गई क्या? तो ये पिछोला झील के महलों में ठहराया था। ओके। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, तब नीमच छावनी का विद्रोह हुआ था तीन जून अठारह सौ सत्तावन को, और नीमच छावनी को आग लगा दी गई रात्रि ग्यारह बजे में, ठीक है, और छावनी को लूट लिया गया। वहां से चालीस अंग्रेज भाग करके निकले, डुंगला गांव चित्तौड़ पहुंचे, जिनको विद्रोही सैनिकों ने घेर लिया। लेकिन उधर से मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट कैप्टन सावर्स पहुंचा और उसने इन चालीस अंग्रेजों को डुंगला गांव चित्तौड़ से छुड़ा करके उदयपुर पहुंचाया। और उदयपुर में क्रांति के समय महाराणा स्वरूप सिंह थे और इन्हीं महाराणा स्वरूप सिंह ने इन चालीस अंग्रेजों को कहां ठहराया था? इन्हीं पिछोला झील के अंदर जो पानी के बीच में जो व्हाइट कलर के जो महल बने हुए उनमें ठहराया था। क्या चीज क्लियर हो गई? तो ये कर्ण सिंह जी के चार पांच क्वेश्चन याद रखना, बाकी नवरी टेंशन लेनी नहीं है आपको। ओके, ठीक है, एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, उसके बाद मैं महाराणा जगत सिंह का इतिहास पढ़ाने वाला हूं, इसका हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन एग्जाम में बनता है। ओके, ठीक है, तो एक बार स्क्रीनशॉट लें प्लीज। ओके, समझ में आ रहा होगा, कुछ स्टूडेंट को लग रहा होगा बहुत डीपली पढ़ा रहे हैं, लेकिन याद रखना जब तक आप इतिहास को पूरा डीपली नहीं पढ़ोगे समझ में कम आएगा। ओके, तो समझना बहुत जरूरी है, विशेष तौर से ध्यान रखना, खास करके मेवाड़ का इतिहास अच्छे से पढ़ें, क्योंकि मेवाड़ के इतिहास के साथ में कुछ दूसरे शासकों का इतिहास जो लिंक है वो भी मैं एक्सप्लेन करूंगा। अब हम बात करेंगे किसकी? महाराणा जगत सिंह प्रथम की। अच्छे प्रश्न बनते हैं, ठीक है, तो महाराणा जगत सिंह प्रथम से रिलेटेड पहला प्रश्न हम बात करेंगे। मेवाड़ महाराणा जगत सिंह किसके पुत्र थे? कर्ण सिंह के पुत्र थे, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन हम बात करते हैं, ठीक है, जगत सिंह जी जो थे इनका महाराणा जगत सिंह हम प्रथम पढ़ रहे हैं। कौन पढ़ रहे हैं? महाराणा जगत सिंह प्रथम पढ़ रहे हैं। थोड़ा मैं यही हेडिंग डाल दूं तो आपको समझाने में इजी रहेगा। देखो, महाराणा जगत सिंह प्रथम का पहला क्वेश्चन बनता है कि महाराणा जगत सिंह प्रथम का काल, यानी कि इनका काल, इनका काल कौन सी, देखो समय क्या लिख रखा है, सोलह सौ अट्ठाईस से सोलह सौ बावन। तो ध्यान से समझना, सोलह सौ अट्ठाईस से सोलह सौ बावन महाराणा जगत सिंह प्रथम का समय है। तो इनका काल हम कह सकते हैं कि सत्रहवीं शताब्दी। कौन सी शताब्दी है? सत्रहवीं शताब्दी। और सत्रहवीं शताब्दी जो है इनका काल, बहुत शानदार क्वेश्चन बनता है, मेवाड़ चित्रशैली का स्वर्ण काल माना जाता है। बहुत अच्छा प्रश्न आता है, गलत नहीं होना चाहिए। इनका काल मेवाड़ चित्र शैली का क्या माना जाता है? स्वर्ण काल माना जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, दो प्रश्न क्लियर कर देते हैं। अगर आपसे पूछे कि मेवाड़ चित्र शैली का विकास का काल आपसे पूछ ले एग्जाम में, कौन सा काल? विकास का काल, तो विकास काल माना जाता है महाराणा कुंभा के समय। कुंभा, महाराणा कुंभा का काल मेवाड़ चित्र शैली का स्वर्ण विकास का काल माना जाता है, जबकि जगत सिंह प्रथम का काल मेवाड़ चित्र शैली का स्वर्ण काल माना जाता है। गलती नहीं होनी चाहिए। दोनों चीज क्लियर हो गई, आगे चर्चा करूंगा। और जगत सिंह जी का दूसरा प्रश्न, महाराणा जगत सिंह का दूसरा प्रश्न, ये पहला प्रश्न था, अब हम दूसरा बात करेंगे। तो इनका काल जो मेवाड़ चित्र शैली का स्वर्ण काल माना जाता है, तो क्या कारण है इनके समय में सबसे ज्यादा इन्होंने मेवाड़ चित्र शैली को बढ़ावा दिया, और बढ़ावा दिया तो उसके लिए प्रश्न अच्छा बनता है कि उदयपुर जो जगह है, तो उदयपुर में इन्होंने अपने महलों में, उदयपुर में अपने महलों में बहुत अच्छा प्रश्न बनता है, और महलों में, ठीक है, एक चित्र से रिलेटेड, चित्रकला से रिलेटेड चित्रशाला विभाग खोला और उसका नाम है तस्वीरारो कारखानो। तस्वीरारो कारखानो, और यही तस्वीरारो कारखानों का दूसरा नाम है चितेरों की ओवरी। क्या नाम है? चितेरों की ओवरी, ठीक है। तो ये भी आपके एग्जाम में प्रश्न बनता है, बहुत ज्यादा बनता है कि चितेरों की ओवरी का संबंध किससे है, तो चितेरों की ओवरी तस्वीरारो कारखानों को ही बोलते हैं, जिसका निर्माण, जिसकी स्थापना उदयपुर में अपने महलों में किसने की थी? महाराणा जगत सिंह प्रथम ने की थी। तो तस्वीरारो कारखानों का संबंध भी महाराणा जगत सिंह प्रथम से रिलेटेड है। क्या यहां तक क्लियर है? किसी को कोई डाउट नहीं है? तो आपके पास सामने जगत सिंह प्रथम से रिलेटेड दो प्रश्न क्लियर होते हैं आपके कंपटीशन के एग्जाम के लिए कि इनका काल सत्रहवीं शताब्दी है और मेवाड़ चित्र शैली का स्वर्ण काल था। क्यों था? क्योंकि पूरे राजस्थान में सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी चित्र शैलियों का स्वर्ण काल माना जाता है, इसीलिए इन्होंने उस समय चित्र शैली का ज्यादा विकास हुआ। उदयपुर में अपने महलों में तस्वीरारों कारखानों या चित्रों की ओवरी की स्थापना की। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जगत सिंह जी का अगला तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनके कुछ चित्रकार हैं और उन चित्रकार।
चित्रकार को कहा जाता है चित्तेरा। क्या बोला जाता है? चित्तेरा। तो चित्रकारों के नाम पूछे जाते हैं। मेवाड़ में चित्रकारों के नाम दे देगा और पूछेगा ये कौन सा चित्रकार किसके समय का है, तो वो हमारे सामने गलत नहीं होना चाहिए। तो मैं नॉलेज के लिए बता रहा हूं, तीन चित्रकार फेमस थे इनके समय में, उनके नाम हमें मिलते हैं। पहला नाम है साहिबुद्दीन। कौन है? साहबुद्दीन। दूसरे चित्रकार की मैं चर्चा करता हूं, उसका नाम है केशव। केशव। तीसरे चित्रकार की बात करता हूं तो मनोहर। कौन है? मनोहर। तो ये तीन चित्रकार हमें याद रखने, ठीक है। और इन तीन चित्रकारों ने किस सब्जेक्ट से रिलेटेड चित्र बनाए, ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ओके, तो देखो साहबुद्दीन जो चित्रकार था, ठीक है ना, भागवत पुराण से संबंधित चित्र बनाए। किससे रिलेटेड? भागवत पुराण से। पहला क्वेश्चन। केशव ने रसिक प्रिया से संबंधित चित्र बनाए। किससे? रसिक प्रिया से संबंधित चित्र बनाए, गलत नहीं होना चाहिए। मनोहर ने आर्ष रामायण से संबंधित चित्र बनाए। किससे रिलेटेड? आर्ष रामायण से रिलेटेड चित्र बनाए। तो ये आपके क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए। यानी कि इनके समय के तीन चित्रकार फेमस थे, एक शहाबुद्दीन भागवत पुराण से रिलेटेड, केशव रसिक प्रिया से रिलेटेड और मनोहर ने आर्ष रामायण से रिलेटेड चित्र बनाए। तो आपसे चार चित्रकार देखे पूछे, शहाबुद्दीन, केशव, मनोहर और एक कोई और चित्र दे, चित्रकार का नाम दे देवे सूर्यपाल सिंह। और ये चार चित्रकार में से कौन सा चित्रकार महाराणा जगत सिंह प्रथम का नहीं है? तो आपका उत्तर जाएगा सूर्यपाल सिंह चित्रकार। ओके, ठीक है। ऑप्शन दिया भाई मैंने, मैं कोई चित्रकार वगैरह नहीं हूं, मैं तो पुराने जमाने में कोई राजा महाराजा था, बस वो यादाश्त नहीं आई अभी तक। जिस दिन यादाश्त आ जाएगी तो पता चल जाएगा मैं पिछले जन्म में क्या था, लेकिन वो आई नहीं है। आने वाली थी लेकिन बीच में कोरोना आ गया, तो कोरोना से क्या सभी लोगों की याददाश्त चली गई। ओके, ठीक है। तो ये चार बिंदु क्लियर हो गए क्या? साबुद्दीन, मनोहर, केशव, ये सब हमें चीजें क्लियर करनी है, किसी का भी गलत प्रश्न नहीं होना चाहिए। अब महाराणा जगत सिंह का हम अगला प्रश्न बात करते हैं, ठीक है। मैं ये ऊपर के दो शासकों को हटा रहा हूं, ठीक है ना। दो शासक आपको, मुझे थोड़ा स्पेस चाहिए तो टेंशन नहीं लेवे, इधर का नहीं हटा रहा हूं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बाद में। हम पढ़ रहे हैं जगत सिंह। कौन पढ़ रहे हैं? जगत सिंह पढ़ रहे हैं। जगत सिंह का एक लास्ट और इंपॉर्टेंट और फाइनल क्वेश्चन बात करेंगे, फिर महाराणा जगत सिंह प्रथम कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद हम सबसे इंपॉर्टेंट राजा पढ़ेंगे महाराणा राज सिंह।
क्या चीज क्लियर हो गई? ठीक है, तो ध्यान से सुने, जगत सिंह जी का एक प्रश्न और बनता है और वो प्रश्न क्या बनता है उसको भी आप थोड़ा सा शॉर्ट में समझें। इनके समय जगत सिंह जी ने एक मंदिर बनवाया था। कौन सा मंदिर बनवाया? इन्होंने जगदीश मंदिर का निर्माण करवाया। कौन से मंदिर का? जगदीश मंदिर का निर्माण करवाया। किसने? महाराणा जगत सिंह प्रथम ने। जगदीश मंदिर का निर्माण किसने करवाया? जगत सिंह प्रथम ने करवाया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समझा देता हूं। जगदीश मंदिर कहां पर है? उदयपुर में। कहां पर है? उदयपुर में। इसका निर्माण कब होता है? सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में। कब होता है? सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में जगदीश मंदिर का निर्माण हुआ था। तो दो प्रश्न आपके बन गए, ठीक है। सोलह सौ इक्यावन में उदयपुर में हुआ और इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो उत्तर चला जाएगा महाराणा जगत सिंह प्रथम। तीन चार क्वेश्चन आपको मैं क्लियर से समझा दे, बिल्कुल क्लियर कर देता हूं। जगदीश मंदिर का अगर आपसे अगला प्रश्न पूछे तो जगदीश मंदिर जो है किसको समर्पित है? तो आपका उत्तर चला जाएगा, ये जाएगा भगवान विष्णु को समर्पित है। किसको समर्पित है? भगवान विष्णु। चार ऑप्शन में नहीं हो तो आपको उत्तर देना है ये जगदीश को समर्पित है। और जगदीश जो है, भगवान जगदीश को ही भगवान विष्णु माना जाता है। क्या चीज क्लियर है? एक भी प्रश्न आपका गलत नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ो, अब सुने तो ये जगदीश जो है भगवान विष्णु है, ये जगदीश को समर्पित है और इनकी काले संगमरमर की यानी काले पत्थर की मूर्ति लगी हुई है। जगदीश मंदिर का दूसरा क्वेश्चन याद रखें। दूसरा क्वेश्चन ये है कि जगदीश मंदिर जो है ये कौन सी शैली में बना हुआ है? ओके, कौन सी शैली में बना हुआ है? तो आपका उत्तर जाएगा पंचायतन शैली का मंदिर बना हुआ है। पंचायतन शैली में बना हुआ मंदिर है। पंचायत मंदिर निर्माण की अलग अलग शैलियां हुआ करती थी पहले राजपूत इतिहास, राजपूतों के इतिहास में या अन्य भारत के इतिहास में जब मंदिर बनाए जाते थे तो उन मंदिर निर्माण की अलग अलग शैलियां हुआ करती थी। मैं सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूं, जैसे एकायतन शैली, पंचायतन शैली, आपके बेसर शैली, नागर शैली, द्रविड़ शैली, महामारू शैली जिसको गुर्जर प्रतिहार शैली भी कहा जाता है, भूमिज शैली। क्या मेरी बात समझ आ गई क्या? कुछ राजा महाराजाओं के समय बनाया तो वो अलग से हो गया, गुर्जर प्रतिहार शैली हो गया, परमार शैली हो गया, चालुक्य शैली के मंदिर हो गए। ओके, तो ये अलग अलग शैली में काउंट होते थे। तो पंचायतन शैली का मंदिर उस मंदिर को कहा जाता है जो किसी एक ही भगवान को समर्पित मुख्य मंदिर है, लेकिन उसके आसपास अन्य चार पांच मंदिर और बने हो, तो वो शैली काउंट होती है पंचायतन शैली।
ओके, तो ये पंचायतन शैली का मंदिर है और इस मंदिर के गर्भगृह में तो भगवान विष्णु की मूर्ति स्थापित है, लेकिन मंदिर के गर्भगृह के सामने, गर्भगृह के सामने, ओके, गर्भगृह के सामने भगवान विष्णु का वाहन कौन सा है? गरुड़। तो गरुड़ की बहुत बड़ी मूर्ति लगी हुई है, तो गरुड़ की मूर्ति भी यहां पर लगी हुई है। क्या चीज क्लियर हो गई? जगदीश मंदिर का लास्ट और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करते हैं तो ये जो जगदीश मंदिर है, ध्यान से समझना, ये जगदीश मंदिर है, इसका निर्माण किसने करवाया? इसका निर्माण महाराणा जगत सिंह प्रथम ने करवाया था। इस जगदीश मंदिर का एक नाम और आता है और इसको बोलते हैं सपनों से बना मंदिर। इसका एक नाम और क्या है? सपनों से बना मंदिर, सपनों से बना मंदिर भी कहा जाता है। गलती नहीं होनी चाहिए। क्यों नहीं होनी चाहिए? कहा जाता है इतिहास में जगत सिंह जी को सपना आया। पहले मैंने एक दिन क्लास ली थी, उसमें बताया पहले वाले राजा महाराजाओं को, लोगों को सपने में भगवान ज्यादा आते थे, अब भगवान ज्यादा नहीं आते। अब तो अपने को सपने ही ऐसे आता है कि अपन रात में सो रहे हैं और अपने पीछे कोई डंडा लेके पड़ रहा है या कोई सांप पीछे पड़ रहा है और हम भाग रहे हैं, चिल्लाने की कोशिश भी करते हैं लेकिन हमारे मुंह से आवाज नहीं निकलती है। ओके, ठीक है, ट्राई कर लेना, ये आप सब जानते हैं, आपको आते होंगे सपने, लेकिन पहले भगवान ज्यादा सपने में आते थे, तो सपनों से बना मंदिर कहा जाता है। जगदीश तो इनको सपना आया था, उसके आधार पे कहते हैं कि मंदिर बनवा दिया, तो सपनों से बना मंदिर भी कहा जाता है। किसने बनाया? जगत सिंह। तो जगत सिंह जी के पांच सात क्वेश्चन हो गए, अच्छे से सुन लो, एग्जाम में गलत नहीं होना चाहिए। महाराणा जगत सिंह प्रथम सोलह सौ अट्ठाईस से सोलह सौ बावन इनका समय है। इनका पहला क्वेश्चन है, इनका काल सत्रहवीं शताब्दी माना जाता है। मेवाड़ चित्र शैली का स्वर्णकाल था। उदयपुर में अपने महलों में तस्वीरों, कारखानों या चित्रों की ओर ही एक चित्रशाला का विभाग बनाया था और इनके चित्रकार थे जिनको चितेरा कहते हैं, साबुद्दीन, ठीक है। भागवत पुराण का चित्र बनाया, केशव ने रसिक प्रिया से संबंधित चित्र बनाए, मनोहर ने आर्ष रामायण से संबंधित चित्र बनाए। ये जगत सिंह जी वही हैं जिन्होंने जगदीश मंदिर उदयपुर का निर्माण करवाया, जो उदयपुर में है, निर्माण सोलह सौ इक्यावन में। इसे सपनों से बना मंदिर भी कहा जाता है और इसके गर्भगृह के सामने गरुड़ की मूर्ति लगी हुई है, पंचायतन शैली में बना हुआ है। किसको समर्पित है? भगवान विष्णु को। अब बताओ गलत कहां से होगा भाई? नहीं होगा ना, तो कमेंट करके लिखा करो मजा आ गया, और नहीं आया तो कहां नहीं आया वो भी लिखो। बात समझ आ गई? आपका थोड़ा सा सहयोग चाहिए, मैं बार बार बोलता हूं, ठीक है। अपने सभी ग्रुप्स में शेयर करा करो। और ये जो मेरी क्लास आप देखते हो, अगर आप मेरी क्लास से सेटिस्फाई हो तो जिस समय क्लास चलती है, जिस समय आप देख रहे हो, एक घंटे के लिए अपने स्टेटस पे लगाया करो, इसका लिंक स्टेटस पे लगाया करो। तो जो लोग तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आपका स्टेटस आपके टच में है, वही लोग देख पाएंगे, तो उनको अगर अच्छा लगेगा तो वो आगे से आगे शेयर करेंगे, ताकि उनको उनके पढ़ने वाले या उनके मिलने वालों तक मेरी क्लासें पहुंचे आसानी से। ओके, तो आप लोग लगाया जरूर करें, ठीक है ना। तो ये आपके किसकी बात हुई, जगत सिंह की प्रथम। थोड़ी सी अपने चित्रकला की बात आई थी, तो चित्रकला के मैं दो तीन क्वेश्चन आपको थोड़ा सा भी बोर्ड पे समझाऊंगा, उसके बाद हम महाराणा राज सिंह का मैटर क्लियर करेंगे। तो एक बार जो है, एक बार इसका स्क्रीनशॉट लें, उसके बाद आगे चर्चा करते हैं। ओके मिटाएं, शायद आशा करता हूं सबके समझ में आ रहा होगा, ठीक है। जिसको नहीं आ रहा है वो कमेंट बॉक्स में डालें, समझ में नहीं आ रहा तो बताएं। अगर आप मेरे से जीके ग्रुप से नहीं जुड़े हुए हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आपको मैसेज करना है, अपना नाम और डिस्ट्रिक्ट लिखना है, मैं जीके ग्रुप में सेव कर दूंगा। कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर हमने काफी समय से आपको मैसेज डाला लेकिन आपने सेव नहीं किया। चिंता नहीं करें, मैं आपके नंबर जो जो मैसेज डाल रहे हैं उनका मैंने ब्रॉडकास्ट में ग्रुप बना दिया है। बहुत जल्दी दो चार पांच दिन के अंदर आपको मैसेज मिलना चालू हो जाएंगे। ओके, ब्रॉडकास्ट में सेव कर दिया है तो आप लोग निश्चिंत रहें, आपके नंबर सेव हो रहे हैं, ठीक है ना, और आपको मैसेज मिलना चालू हो जाएगा। ओके, देखो सुनना, अब हम बात करते हैं थोड़ी सी मेवाड़ की चित्र शैली की, क्योंकि जगत सिंह का समय की बात कर रहे थे तो दो तीन प्रश्न आप समझ लें। मेवाड़ चित्र शैली ज्यादा नहीं, तीन प्रश्न बताऊंगा और विश्वास रखना कि अगर यहां से पूछेगा तो हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन क्लियर होगा। देखो मेवाड़ चित्र शैली के लिए सबसे पहले तो आपको दो तीन चीजें क्लियर करो। मेवाड़ चित्र शैली, राजस्थान चित्र शैली, पूरे राजस्थान में राजस्थान की जितनी भी चित्र शैलियां हैं उन चित्र शैलियों का प्रारंभ उद्भव मेवाड़ चित्रशैली से माना जाता है। किससे माना जाता है? मेवाड़ चित्रशैली से माना जाता है। यानी कि राजस्थान की जितनी भी चित्र शैलियां हैं उनका केंद्र बिंदु मेवाड़ या मेदपाट था। तो मेवाड़ चित्रशैली का अगर आपसे पूछे कि राजस्थान में केंद्र कौन सा है तो मेदपाट, और मेदपाट का ही दूसरा नाम है मेवाड़। चीज क्लियर हो गई। पूरे राजस्थान की चित्र शैलियों का केंद्रीय मेदपाट है, और जब मेदपाट में मेवाड़ चित्र शैली चल रही है तो राजस्थान की चित्र शैलियों की मूल चित्र शैली ही मेवाड़ शैली को माना जाता है। बेसिक चीज बता रहा हूं। दूसरी चीज, मेवाड़ चित्र शैली में एक तो आता विकास और एक आता स्वर्णकाल।
और एक आता है प्रधान रंग। पूरी चित्र शैली अभी नहीं पढ़ाऊंगा, सिर्फ आपको थोड़ी जगत सिंह प्रथम की चर्चा हुई थी इसलिए मैं आपको समझा रहा हूं। तो मेवाड़ चित्र शैली का विकास महाराणा कुंभा का समय माना जाता है। किसका समय? महाराणा कुंभा का काल। मेवाड़ चित्र शैली का स्वर्णकाल माना जाता है महाराणा जगत सिंह प्रथम, अभी हमने पढ़ा था। और प्रधान रंग जो है मेवाड़ चित्र शैली का प्रधान रंग जो हम बात करते हैं लाल। और सेकंड नंबर पर है, सेकंड नंबर की बात कर रहा हूं, पहले तो लाल तो हो ही गया, ध्यान रखना, सेकंड नंबर पर पीला। ओके, तो मेवाड़ चित्र शैली का प्रधान रंग कौन सा, सबसे ज्यादा रंग कौन सा प्रयोग में हुआ, तो लाल प्रयोग में हुआ। ये एक बेसिक चीज ध्यान रखना। अब मेवाड़ चित्र शैली से रिलेटेड तीन चार प्रश्न क्लियर कर लो आप। पहला, मेवाड़ शैली का ध्यान से समझना, प्रथम चित्रित ग्रंथ, प्रथम चित्रित ग्रंथ, बहुत अच्छा प्रश्न बनता है। और उस ग्रंथ का नाम है श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी। क्या नाम है? श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी। अच्छा प्रश्न बनता है। मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, जो लोग वास्तव में पास होना चाहते हैं, सीरियसली तैयारी कर रहे हैं ना, उनके लिए क्लासें एक तरह से बहुत एकदम रामबाण का काम करेगी। जो लोग सीरियस नहीं है, तैयारी ढंग से नहीं करे ना, उनके लिए ये क्लासें मायने नहीं रखेगी, क्योंकि मैं सब कुछ पढ़ा रहा हूं। और जो सीरियस होंगे हंड्रेड परसेंट आपका क्वेश्चन जब आप पेपर में देखोगे ना, मेरी क्लासें आपको पेपर में दिखेगी, हाँ ये लाइन वहां बताई थी, हाँ ये लाइन वहां बताई थी, और आपके धड़ाधड़ क्लियर होंगे। ठीक है, तो श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी मेवाड़ चित्र शैली का पहला चित्रित ग्रंथ है। नॉलेज के लिए हम बात करते हैं, ये किसने चित्रित किया था? तो कमलचंद चित्रकार ने। कमलचंद्र चितेरा था या चित्रकार था। और ये कमलचंद्र चित्रकार किसके समय का था? तो रावल तेज सिंह के समय का। मेवाड़ के शासक रावल तेज सिंह थे, उनका चित्रकार था। ओके, और ये जो चित्र चित्रित किया था इस बंदे ने, ये था 1260 ईस्वी का चित्र है। कब का है? 1260। तो गलती नहीं होनी चाहिए। दूसरा, दूसरे बिंदु की हम बात करते हैं, मेवाड़ चित्र शैली। कौन सी? मेवाड़ चित्र शैली। अच्छा प्रश्न बनता है। अगर आपसे पूछे कि मेवाड़ चित्र शैली का सबसे पहले उजला रूप हमें कहां देखने को मिलता है, उजला रूप, तो बहुत अच्छा प्रश्न बनेगा। मेवाड़ चित्र शैली का उजला रूप हमें देखने को मिलता है, ठीक है, प्रतापगढ़ में विल्हण द्वारा चित्रित चोर पंचाशिका में मिलता है। किसमें मिलता है? चित्रित की जगह अगर आपके रचित भी आ जावे तो टेंशन नहीं लेनी है, उसका नाम है चोर पंचाशिका। चोर पंचाशिका में मिलता है चित्रित ग्रंथ में। और ये विलन द्वारा चित्रित कहां पर किया गया? प्रतापगढ़ में। प्रतापगढ़ जो है मेवाड़ रियासत में शामिल था। तो अगर आपसे पूछे कि मेवाड़ शैली का प्रथम चित्रित ग्रंथ श्रावक प्रतिक्रमण सूत्रचूर्णी कमलचंद्र चित्रकार द्वारा रावल तेज सिंह के समय। मेवाड़ चित्र शैली का विकास महाराणा कुंभा के समय हुआ। स्वर्णकाल जगत सिंह प्रथम, प्रधान रंग लाल, सेकंड नंबर प्राथमिकता पीला। ओके, और मेवाड़ चित्र शैली या चाहे राजस्थान चित्र शैली का केंद्र किसको माना गया है? तो आपका उत्तर जाएगा मेदपाट, यानी मेवाड़ को। मेवाड़ का ही प्राचीन नाम मेदपाट, प्रागवाट, शिवी। ओके, ठीक है। अब हम बात करते हैं तीसरे प्रश्न की। तीसरे प्रश्न की हम बात करेंगे मेवाड़ चित्र शैली। तो ध्यान रखना, मेवाड़ चित्र शैली में महाराणा मोकल हुए। कौन हुए? महाराणा मोकल। और महाराणा मोकल के पिता, महाराणा मोकल जो थे वो महाराणा कुंभा के पिताजी थे और महाराणा लाखा के पुत्र थे। तो महाराणा मोकल के समय, महाराणा मोकल के समय एक चित्रकार था जिसका नाम था हीरानंद। कौन था? हीरानंद। और हीरानंद ने जो चित्रित ग्रंथ किया वो एग्जाम में अभी थोड़े समय पहले पूछा गया है और उसका नाम है सुपासनाहचरियम। सुपासनाहचरियम ये ग्रंथ चित्रित किया था और इसका दूसरा नाम मिलता है सुपार्श्वनाथ, सुपार्श्वनाथ चरित, और इसी को हम बोलते हैं सुपासनाहचरियम। ये ग्रंथ महाराणा मोकल के समय हीरानंद चित्रकार द्वारा चित्रित किया गया था। तो ये तीन चार चीजें मेवाड़ चित्र शैली में बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन मैं सिर्फ अभी जगत सिंह जी का जिक्र हुआ था तो जगत सिंह जी की चित्रकला से रिलेटेड बात आई, तो मैंने सोचा आपको मेवाड़ चित्र शैली के चार पांच क्वेश्चन इसी टॉपिक के क्लियर करवा दें। जब चित्र शैलियां पढ़ाएंगे तब और पढ़ेंगे हम डिटेल से। ओके, तो ये चार पांच क्वेश्चन अभी लेटेस्ट मैं आपको अभी वाले पेपरों में बता सकता हूं, 2022 के पेपरों में, 2023 में जिनके पेपर हैं वो भी चेक कर लेना, बाहर से नहीं मिलने दूंगा। ओके, तो मेवाड़ शैली का प्रथम चित्रित ग्रंथ श्रावक प्रतिक्रमण सूत्रचूर्णी कमलचंद्र चित्रकार ने चित्रित किया रावल तेज सिंह के समय 1260 ईस्वी। मेवाड़ चित्र शैली का सबसे पहले उजला एकदम नीट एंड क्लीन रूप हमें कहां दिखाई देता है? विलन द्वारा चित्रित रचित प्रतापगढ़ में चोर पंचासी का ग्रंथ में मिलता है। महाराणा मोकल के समय हीरानंद ने सुपासना चरियम ग्रंथ को चित्रित किया था, यह भी आपके एग्जाम में पूछा गया है। क्या सबके समझ में आ गया?
आशा करता हूं ये क्लास आपको अच्छे से समझ में आई होगी। ओके, एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, पहले आप मेरी बात सुने। इसके बाद मैं अगला शासक पढ़ाऊंगा महाराणा राज सिंह प्रथम। महाराणा राज सिंह प्रथम कौन है? महाराणा राज सिंह प्रथम जिन्होंने राजसमंद जेल का निर्माण करवाया, जिन्होंने किशनगढ़ की राजकुमारी चारुमती से विवाह किया था। ये महाराणा राज सिंह वही है जिनके समय विश्व का सबसे बड़ा शिलालेख राज प्रशस्ति शिलालेख लिखा गया राजसमंद झील के किनारे नौचौकी पहाड़ पर। ये महाराणा राज सिंह वही है जिनके समय चित्तौड़ किले का वापस निर्माण कार्य चालू हुआ था। ओके, तो ये महाराणा राज सिंह का समय जो है क्वेश्चन अच्छे से बनेंगे। ओके, ये महाराणा राज सिंह वही है जिन्होंने, जिनके समय राजस्थान में मेवाड़ में, ठीक है, श्रीनाथजी के मंदिर सिहाड़ गांव में स्थापना की अनुमति दी गई और श्रीनाथ जी की मंदिर मूर्ति मथुरा वृंदा वृंदावन से लाई गई थी, उसको स्थापित करवाया था। ओके, ये राज सिंह जी वही हैं जिन्होंने औरंगजेब के जजिया कर का विरोध किया। इसलिए इस क्लास के बाद आप Maharana Pratap की, महाराणा राज सिंह प्रथम की क्लास मिस नहीं करें। ओके, तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट लें और इसके जस्ट अगली राज सिंह प्रथम की क्लास जरूर पढ़ें और इनसे पहले अमर सिंह की क्लास, Maharana Pratap की क्लास है, सारे पढ़ें, अच्छे से नोट्स बना ले। मेरी गारंटी आपको प्रश्न बाहर से नहीं मिलने दूंगा। ओके, जय श्री कृष्णा, जय शंकर, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आज की क्लास में आनंद लेने के लिए। किसी ने भी अभी तक बहुत सीरियसली पढ़ा, मचक मचक नहीं किया, इसलिए लास्ट में पढ़ने के बाद मुस्कुराते हुए मचक मचक करते हुए जाए। ओके, जय श्री कृष्णा।